हेलो फ्रेंड्स जैसे कि हमें पता है कि पूरे भारत देश में कोरोना वारस इंफेक्शन काफी तेजी से फैल रहा है और उसे रोकने के लिए स्टेट गवर्नमेंट सेंटरल गवर्नमेंट जो कुछ भी स्टेप्स या मेजर्स उठाने वो सब कुछ कर रही है पर फिर भी इ कोवर्नमेंट ने जनरल प्रिकॉशन्स पब्लिक को लेने के लिए कहा है वो आपको फॉलो करना चाहिए जैसे कि सोशल डिस्टंसिंग एट लिस्ट वन मिटर का और मास्क पहनना सो आज के वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाली हूं जो बहुत से लोगों को पता नहीं है कि कितने प्रकार के मास्क होते हैं कौन से वेक्ति ने कौन सा मास्क पहनना चाहिए और मास्क पहनने का सही तरीका और मास्क उतारने का सही तरीका क्या है इसके बारे में आज हम जानकारी लेने वाले हैं और वीडियो के एंड में मैं बहुत इंपोर्टन टिप्स शेयर क तो सबसे पहले हम देखने वाले टाइप सौॉप मास्क यान की मास्क जितने प्रकार होते हैं मास्क में हैं फलू Cecil मास्क या फ्लॉट मास्क या फिर कपड़ेका मास्कु सेकेंड है medical मास्क या फिर की घर पे बनायावा हो सकता है या फिर आप उसे store में से purchase कर सकते हो पर एक चीज धान में रखनी चाहिए कि फैब्रिक मास्क यह तीन लेयर से होना चाहिए जो फैब्रिक मास्की और कपड़े की मास्की बाहर की लेयर होती है वह वाटर रेजिस्टन्ट मटेरियल से बननी चाहिए अंदर की जो लेयर होती है सबसे अंदर की लेयर वह वाटर एबसॉबंट मटेरियल से बननी चाहिए और बीच की लेयर ये फिल्टर की तरह काम करती है फिर फैबरिक मास्क कौन-कौन व्यक्ति पहन सकते हैं फैबरिक मास् जिनने COVID-19 के सिंटम्स नहीं है या फिर जो लोग जो crowded places में या बहुत से लोगों के contact में आ रहे हैं जैसे कि social worker, bank में के cashier लोग या फिर public transport से से ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं जैसे कि bus, train या फिर shared, taxis या auto या जो कुछ भी traveling जहां पर बहुत सरे लोग हैं वहां पर आप फेबरिक मास्च यूज़ कर सकते हैं फिर office या फिर grocery store या सरजी मंडी या market अगर आप जाते हो तो आपको फेबरिक मास्च का यूज़ करना सबसे पहले मास पानने के पहले हाथ साफ सुष्प ओने चाहिए हैं आपको हाथों को एक एक हार साबून या पानी से wash या clean कर ले चाहिए अगर साबून या पानी अविलेबल नहीं है तो आपको अलकोहोल बेस्ट हैंड sanitiser से हाथ साफ कर लेना हैं आपको हैंड सानिटाइजर इस तरह तरीके से हाथ पे लेना है और 30-40 सेकेंड के लिए आपको इस तरीके से हैंड क्लीन कर लेना चाहिए इस तरीके से हैंड क्लीन कर लेने के बाद आपको जो मास्क पहनने वाले हो उसे आपको हाथ में लेना है और उसे अच्छे से देख लेना है कि वो मास्क कही डैमेज या गंदा तो नहीं है आपको साफ सुत्रा मास्क ही पहनना है उसको इस तरीके से उठाने के बाद आपको मूग को लगाना है और यह कंफर्म करना है कि मास्क जो आप लगा रहे हो आपकी नाक, मूग और दाड़ी की एरिया यानि कि चिन एरिया को सही तरीके से पूरी तरीके से कवर कर रहा है और मास्क और फेस के बीच में कोई गैप नहीं है। एक बार पहनने के बाद आपको ऊसे कही पर भी हुश लगोने करता से हैं। को क्लीन कर लेना है तिर इसके बाद में हम देखने माले है को मास्क को हमें सही तरीके से कैसे निकालना चाहिए जब भी आप मार्केट से घर आते हो तो बहुत से लोगों को आदत हो दी है कि वो पहले मास्क को हाथ लगा के मास्क को अलग कर लेते नहीं जब भी आप कान के पीछे के लुप्स है उसे आपको पकड़ना है और आपके फेस से अलग करना है आपको मास्क को सामने की तरफ से कहीं पे भी टच नहीं करना है वो कान के पीछे के लुप्स मास्के अलग करके आपको फेस मास्क को आपके फेस से और बॉड़ी से अलग कर लेना है और ए जाओंगी मास के बारे में मुह यह है कि जब भी आप मास को एक बार सही तरीके से देख लाना चाहिए कि वह कहीं डामेज या पटा हुआ या गंदा तो नहीं है आपको साफसूत्रा मास की पहना है सेकंड़ आपका मास कही जाइप्त तो नहीं है आपका मास बहुत जादा लूज या टाइट नहीं होना चाहिए क्योंकि अगर बहुत जादा टाइट है तो आपको ब्रीधिंग में प्राब्लम हो सकती है एक बार mask पहनने के बाद आपको ये ensure कर लेना है कि आपका नाक, मूँ और चिन ये पूरी तरीके से ढखा हुआ है और face mask और face के बीच में यानि चेहरे के बीच में कोई भी gap नहीं है जब भी आप लोगों से बात करते हो या एक मीटर के डिस्टंस में आपके आजवाज़ में कोई लोग है तो आपको mask को चेहरे से अलग नहीं करना है और घर में आने के बाद आपको वो mask को एक सही जगा पे रखना है बहुत से लोगों को आदत होती है कि mask कहीं पर भी घर में फेक देते हैं आपको वो नहीं करना है आपको एक clean plastic reusable bag में वो mask को रखना है अगर आप थोड़ी देर से यूज करना चाहते है अगर वो mask गंदा या फिर गीला नहीं हुआ है तो आप थोड़ी देर से उसे यूज कर सकते हो बट मेरी सला यह रहेंगी कि आपको आपके पास हर वेक्ति के पास कम से कम दो mask होने चाहिए और हर mask कपड़े का mask दिन भर में एक बार wash होना चाहिए wash करने के लिए आपको गरम पानी और detergent और soap का यूज करना चाहिए उसे 15 से 20 मिनिट के लिए detergent में भिगो के रखना है और फिर उसके बाद में वो mask को wash करके dry कर लेना है और एक common mistake जो बहुत से लोग कर रहे है वो यह है रहा है कि जब भी वो अपने करीबी दोस्त चाहिए पडूसी से बात कर रहे हैigerród यह इसर सोच रहे हैं कि इन्हे तो infection होओ नहीं सकता है क्यूंकि यह तो कही बाहार निकल ही नहीं है so जब भी वो mask पहन रहे है और फिर बात कर रहे हैं नहीं आपको ये नहीं करना है क्योंकि उनसे बात करने के पहले अगर आप किसी वेक्ती और उनसे बात करते किलए वां को इन इंफेक्टेड है और उनके मूह निखले हैं मुझा सब्सक्राइब वह अगर आपके गर्दन पर आये हैं तो जब भी आप मास्क पहन रहे हो तो वह मास्क आपको वैसे ही पहने रखना है आपको कहीं पे भी वह मास्क को टच नहीं करना है और जब भी आप मार्केट से घर आते हो अगर आपके घर में कोई बड़े बुजूर्ग है प्रेगनेट महीं लाए हैं तो उनसे भी आपको एक धूरी बनाए रखना है कि इन केस अगर आपको इन्फेक्शन हुआ है तो उनको ये इन्फेक्शन होने के चांसे कम रहेंगे सो लास्टली मैं बस इतना कहना चाहूंगी अगर कोरोना वाइरस से आपको बचना है तो कोरोना वाइरस से आपको डरना नहीं है बरकि कोरोना वाइरस से आपको लड़ना है और कोरोना वाइरस से लड़ने के लिए ये सब प्रिकॉशन्स आपको लेना ही लेना है अगर य ऐसे ही health related information के लिए इस चैनल को subscribe जरूर करें साथ ही में bell बटन दबाना न भूले ताकि जब भी वीडियो upload होगी आपको notification मिल जाएगा Thank you